तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Recipee website बनाने का तरीका और Recipee website बना के उससे पैसे कैसे कमाया जाएगा उसका भी जानकारी दूंगा। अगर आप गूगल एडसेंस का अप्रूवल लेना चाहते हो Recipee website पे तो वो भी कैसे अप्रूवल लेना है गूगल एडसेंस का, वो सारा जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। लेकिन चलिए सबसे पहले Recipee website जो बनेगा तो वो किस प्रकार से दिखेगा ये चीज़ देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम करेंगे क्या कि व्यू ब्लॉग पे क्लिक करेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये Recipee website ओपन हो चुका है। इसे वेबसाइट ब्लॉग दोनों भी बोला जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये वेबसाइट कुछ इस प्रकार से रहेगा। देख सकते हो यहाँ पे होम, अबाउट, कॉन्टेक्ट का ऑप्शन है, ऊपर में सोशल आइकॉन का ऑप्शन है। बाकी यहाँ पे रेसिपी लिखा हुआ है, लोगो है। एक ऐड जो है आप यहाँ पे गूगल एडसेंस का लगा सकते हो। एडसेंस अप्रूवल मिलने के बाद मेनू का कस्टमाइज आप कर सकते हो, सर्च बार है। बाकी यहाँ पे हॉट पोस्ट है 3, ठीक है। बाकी उसके बाद नीचे की ओर आप आओगे तो यहाँ पे आपको रिसेंट पोस्ट दिखेगा और यहाँ पे भी एक ऐड आप लगा सकते हो। यहाँ पे सोशल पुलिंग का ऑप्शन मिल जाता है, तो इसमें से जिसको आप हटाना चाहते हो उसको हटा सकते हो, जिसको रखना चाहते हो उसको रख भी सकते हो। बाकी नीचे देख सकते हो कि यहाँ पे पॉपुलर पोस्ट का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। बाकी नीचे की ओर आप आओगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है, फेसबुक का लिंक लगाने का ऑप्शन। इसके अंदर में करना क्या होगा कि अगर आपका फेसबुक का पेज है तो उसका लिंक उठा के इसके अंदर में लगाना पड़ता है। उसके बाद इसके अंदर में आपका फेसबुक का जो प्रोफाइल होगा वो दिखना शुरू हो जाएगा। उसके बाद यहाँ नीचे देख सकते हो कि टैग है, ठीक है। यहाँ पे कौन कौन सा टैग होता है और टैग क्या चीज होता है वो सारा जानकारी देने वाला हूँ। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो कि रिसेंट पोस्ट का ऑप्शन है, टैग का ऑप्शन है, नीचे कॉन्टेक्ट फॉर्म का ऑप्शन है। बाकी यहाँ पे रिसेंट इन रेसिपी का ऑप्शन है। बाकी नीचे की ओर आप आओगे तो यहाँ पे और भी ऑप्शन दिखेगा। ये जो है फुटर क्रेडिट है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि home, about, contact us, privacy policy का बटन है। तो यहाँ पे इतना सारा ऑप्शन है। बाकी अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे कि आपने इसके अंदर में देख लिया कि एक तो ऐड यहाँ पे आप लगा सकते हो और दूसरा ऐड जो है आप यहाँ पे लगा सकते हो और दो ऐड जो है आप साइड बार में लगा सकते हो। चाहे ये पॉपुलर पोस्ट के ऊपर लगाओ या आप चाहे तो यहाँ पे टैग के ऊपर लगाओ या फेसबुक के ऊपर लगाओ, ठीक है। तो आप इस वेबसाइट के अंदर में 4 ऐड को लगा सकते हो और अच्छा खासा पैसे कमा सकते हो, ठीक है। दोस्तों वेबसाइट से जो है बहुत ही ज़्यादा रुपए आप कमा सकते हो। इसका अर्निंग प्रूफ भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। सारा जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाला है स्टेप बाय स्टेप। तो इस वीडियो को देखते रहना एंड तक, तभी आपको सही प्रकार से जानकारी मिल पाएगा। अगर आप इस वीडियो को बीच में कट कर देते हो तो हो सकता है आपको सही प्रकार से जानकारी नहीं मिल पाएगा। तो देखते रहना इस वीडियो को एंड तक।
अगर वीडियो सही लगे तो कर देना लाइक, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक कर देना। अगर ये जानकारी ज़्यादा ही अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर करना। तो चलिए अब आपसे ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू।
तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि वेबसाइट जो बनाएंगे वो Blogger पे बनाएंगे और Blogger पे आप बिना एक रुपये लगाए वेबसाइट को बना सकते हो, ठीक है। यहाँ पे कैसे काम करना है, कैसे पोस्ट लिखना है, सारा जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो देखते रहना इस वीडियो को एंड तक जरूर। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन इसी एक वीडियो के अंदर में आपको सारा जानकारी मिल जाएगा कि Recipee website पे जो है काम कैसे किया जाता है, कैसे पोस्ट लिखा जाता है, कैसे गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा, कैसे पैसे कमाया जाएगा, वो सारा जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि वेबसाइट कैसे बनाना है। Recipee website बनाने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको जो है क्रोम ब्राउजर को या कोई सा भी ब्राउजर हो, जैसे कि विंडोज का माइक्रोसॉफ्ट बिंग होता है, ठीक है। तो अगर आपके पास विंडोज ब्राउजर है या आपके पास गूगल क्रोम है तो उसके अंदर में आप सर्च कर सकते हो, ठीक है। ये दोनों ब्राउजर जो होता है बहुत ही अच्छा होता है। ज्यादातर लोग जो है गूगल क्रोम को ही यूज करते हैं, तो आप भी गूगल क्रोम को ही यूज करना। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, गूगल क्रोम के अंदर में आपको सर्च करना है blogger.com। तो जैसे कि यहाँ पे हमने लिख दिया और सर्च कर दिया और यहाँ पे ये वाला लिंक आ गया, ठीक है। तो चलिए अब मैं करता क्या हूँ कि इस लिंक पे क्लिक कर देता हूँ। आपको भी लिंक पे क्लिक कर देना है। सर्च होने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है blogger.com, इसी लिंक पे क्लिक करना है। तो चलिए क्लिक कर देते हैं। क्लिक होने के बाद यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको करना क्या है कि यहाँ क्रिएट your blog पे क्लिक करके आपको जो है जीमेल आईडी से लॉगिन हो जाना है, ठीक है। आपके पास जीमेल आईडी होगा पहले से, अगर नहीं होगा तो आप जीमेल आईडी बना लेना। उसके बाद यहाँ क्रिएट your blog पे क्लिक कर देना है, ठीक है। क्रिएट your blog पे क्लिक करने के बाद जीमेल आईडी से इसके अंदर में जो है लॉगिन होने के बाद आपके सामने किस प्रकार का पेज ओपन होगा। तो चलिए मैं अब आपको बता देता हूं कि अगला पेज दिखेगा कैसा। क्रिएट your blog पे क्लिक करने के बाद जीमेल आईडी से लॉगिन होने के बाद आपके सामने इस प्रकार का पेज आएगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ दिखेगा choice a name for your blog, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अपने वेबसाइट का नाम देना है, ठीक है। वेबसाइट और ब्लॉग इसी को बोला जाता है। तो यहाँ पे आप जो है अपने ब्लॉग का नाम देना, यानी आप अपने वेबसाइट का नाम देना, जो भी आपको नाम देना होगा। चलिए मैं यहाँ पे नाम लिख देता हूँ, मुझे जो नाम देना है। यहाँ पे हमने जो है ब्लॉग का नाम दे दिया है रेसिपी 24। तो आपको करना क्या है यहाँ पे कि सबसे पहले गूगल पे सर्च करना है, ठीक है। जिस प्रकार का आपको वेबसाइट बनाना होगा तो वहां पे सर्च करने से आपको ये पता चलेगा कि जो वेबसाइट आप बना रहे हो वो वेबसाइट तो पहले से है, तो वो वेबसाइट जो है आपको नहीं बनाना है। यहाँ पे अलग हटके कोई सा आपको नाम देना है, कुछ भी नाम दे सकते हो, ठीक है। मैंने यहाँ पे जो है 24 जो लगाया है तो यहाँ पे आप मत लगाना, ठीक है। ये सब मैं सिर्फ आपको बना के दिखा रहा हूँ, ठीक है। आप अपने हिसाब से नाम देना, अपने हिसाब से जो है बनाना, ठीक है। तो यहाँ पे हमने नाम दे दिया है। नाम देने के बाद यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे।
नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो नाम हमने दिया है वो नाम यहाँ पे भी देना है, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो नाम देना है तो यहाँ पे कौन सा नाम देना है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे होता क्या है दोस्तों कि जो वेबसाइट अगर पहले से बना होगा तो अगर वो नाम यहाँ पे दोगे तो यहाँ पे सेलेक्ट नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है सेलेक्ट हो गया क्योंकि जो मैं बना रहा हूँ वेबसाइट तो वो वेबसाइट पहले से बना ही हुआ नहीं है उस नाम का, तो इसलिए यहाँ पे सेलेक्ट हो गया। यहाँ पे होता क्या है कि आपको जो है URL name देना पड़ता है, ठीक है। URL name होता क्या है, तो URL जो होता है दोस्तों यहाँ पे ये URL होता है, जैसे कि आपके वेबसाइट पे कोई आएगा तो उसको दिखेगा, ठीक है, जो भी आपके वेबसाइट का नाम होगा, जैसे कि recipe.blogspot.com, ठीक है। यहाँ पे किंगर 4 है लिखा हुआ, लेकिन आप जो नाम दोगे तो वहां पे लिख के आएगा recipe.blogspot.com, ठीक है, ये नाम लिख के आएगा। बाकी अब मैं आपको बता देता हूं कि यही जो है URL होता है। अगर ये URL अगर आप Facebook पे, पिंटरेस्ट पे, कहीं पे भी शेयर करते हो तो उस पर क्लिक करके आपके वेबसाइट पे आ सकते हैं, ठीक है। तो ये URL होता है। बाकी एक चीज़ और बता देता हूं कि यहाँ पे आपको जो है फ्री डोमेन मिलेगा। इस डोमेन के ऊपर आप गूगल एडसेंस का भी अप्रूवल ले सकते हो। आपको जो है प्रूफ भी मिलेगा कि blogspot.com के डोमेन पे गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलता है कि नहीं मिलता है। लेकिन चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये जो blogspot.com है ये ब्लॉगर आपको जो है फ्री में देते हैं, ठीक है। बाद में चल के अगर आप चाहते हो कि 2 महीने बाद, 3 महीने बाद या 2 ही दिन के बाद या 4 ही दिन के बाद, तो इस blogspot.com को हटा सकते हो और आप जो है एक डोमेन ले सकते हो, ठीक है। तो डोमेन का जो रेट होता है दोस्तों 1000 रुपये तक होता है, ठीक है, .com .in का। बाकी उससे भी कम में मिल जाएगा आपको डोमेन। आप शुरू में जो है बिना 1 रुपये लगाए आप स्टार्ट कर सकते हो। मेरा खुद का भी 2-2 वेबसाइट है। तो चलिए आपने जो है URL के बारे में समझ लिया कि URL क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है करना क्या है कि दूसरा पेज जो ओपन होगा तो यहाँ पे लिखा हुआ दिखेगा choice a URL for your blog. तो यहाँ पे हमने जो है रेसिपी 24 लिख दिया है, recipe24.blogspot.com, ये जो है हमारे ब्लॉग का URL रहेगा। तो इस तरीके से आप बना सकते हो। बाकी चलिए ये जो है सेलेक्ट हो जाएगा तो यहाँ पे सेव का बटन आ जाएगा। अगर नहीं सेलेक्ट होगा तो आपको जो है यहाँ पे चेंज कर करके आपको करना क्या है कि नाम देना है। उसके बाद यहाँ पे सेव का बटन आ जाएगा तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक होने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो वेबसाइट है वो बन के तैयार हो चुका है। अब इसे हम देखना चाहेंगे तो यहाँ व्यू ब्लॉग पे क्लिक करेंगे। व्यू ब्लॉग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे ये जो URL है हमारे वेबसाइट का मिला है recipe24.blogspot.com। बाकी यहाँ पे नाम देख सकते हो कि लिखा हुआ है रेसिपी 24, ठीक। बाकी इसके अंदर में एक भी पोस्ट अभी नहीं दिख रहा है तो पोस्ट अभी हम इसके अंदर में डालेंगे। उसके बाद एक बढ़िया सा थीम भी लगाएंगे। तो थीम को कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे उसको एक्सट्रैक्ट करना है, सारा जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो चलिए सबसे पहले करते क्या है कि इसके अंदर में जो है हम पोस्ट को लिख लेते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि अभी खाली है, इसके अंदर एक भी पोस्ट नहीं है, जीरो है पोस्ट। यहाँ पे न्यू पोस्ट पे क्लिक करके पोस्ट लिखा जाता है।
तो पोस्ट लिखने के लिए आप क्या कर सकते हो कि नोटपैड के अंदर में पहले से लिख सकते हो, या नहीं तो डायरेक्ट यहाँ पे न्यू पोस्ट पे क्लिक करके आप पोस्ट इसमें डाल सकते हो। तो मैंने जो है नोटपैड के अंदर में लिख के रखा है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये नोटपैड है, इसके अंदर में पहले ही से मैं लिख के रखा हूँ, तो आप भी लिख के रख सकते हो। बाकी एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप जो है इंग्लिश में ही पोस्ट लिखो, आप जो है हिंदी में भी पोस्ट लिख सकते हो। आपके अंदर जिस भाषा का नॉलेज है, ज्ञान है, उस भाषा में आप काम कर सकते हो, ठीक है। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि इंग्लिश में, अगर इंग्लिश में अगर पोस्ट लिखना है तो इंग्लिश में भी लिख सकते हो। तो यहाँ पे पहले ही बता दिया हूँ कि किसी भी भाषा में आप जो है पोस्ट लिख सकते हो। तो जैसे कि यहाँ पे आप ये देख रहे हो कि ये जो है टाइटल है, तो टाइटल को हम कॉपी करेंगे और उसके बाद Blogger पे जाएंगे और वहां पे पेस्ट करेंगे, ठीक है। तो पहले से अगर आप लिख के रखोगे तो आप इस तरीके से कॉपी पेस्ट कर सकते हो। लेकिन एक और तरीका होता है कॉपी पेस्ट करने का, किसी भी वेबसाइट पे जाके वहां पे पूरा को सेलेक्ट करना है और अपने Blogger के अंदर में पेस्ट कर देना है और उसको पब्लिश कर देना है। तो ये चीज़ हो जाएगा गलत, क्योंकि वो दूसरे वेबसाइट का कंटेंट होता है। तो आपको यहाँ सबसे पहले करना क्या होगा कि नोटपैड में खुद से लिखना होगा एक एक वर्ड और उसके बाद यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो। तो जैसे कि हमने नोटपैड के अंदर में लिख के रखा है, तो यहाँ पे हम करेंगे क्या कि न्यू पोस्ट पे क्लिक करेंगे। न्यू पोस्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि पोस्ट लिखने का ऑप्शन आ चुका है। तो सबसे पहले इसके अंदर में टाइटल देना है, तो हमने टाइटल कॉपी कर लिया है, यहाँ पे आप पेस्ट कर देंगे तो पेस्ट हो चुका है। बाकी यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि एक एक करके लिख भी सकते हो कुछ भी, या नहीं तो नोटपैड के अंदर में अगर आप लिख के रखोगे तो वहां से लाके यहाँ पे डायरेक्ट पेस्ट भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे एक ऑप्शन होता है, यहाँ पे होता है लेफ्ट, ठीक है, सेंटर, राइट, ठीक है। तो यहाँ पे हम करेंगे क्या कि सेंटर पर क्लिक कर देंगे। बाकी आप जो है इसके अंदर में ऐसी पोस्ट लिख सकते हो, ठीक है। बाकी बाद में धीरे धीरे चल सारे ऑप्शन के बारे में जानकारी मिल जाएगा। तो यहाँ पे सिंपल से हमने सेंटर सेलेक्ट किया और उसके बाद यहाँ पे करेंगे क्या कि कोई सा भी पोस्ट लिखोगे आप तो उसका एक फोटो डालना पड़ता है, ठीक है। सबसे पहले तो यहाँ इंसर्ट इमेज पे क्लिक करके आप जो है फोटो यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। यहाँ पे आपको मिल जाता है अपलोड फॉर्म कंप्यूटर का ऑप्शन, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है फोटो अपलोड करने के लिए। तो जैसे कि देख रहे हो कि यहाँ पे इस प्रकार का पेज ओपन हो गया, तो यहाँ पे चॉइस फाइल का ऑप्शन है, इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक होने के बाद यहाँ देख सकते हो कि ये जो है मेरे पास फोटो है, इस पे हमने टिक कर दिया। अब यहाँ ओपन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे होगा क्या कि फोटो जो है अपलोड होगा। अपलोड होने के बाद यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, उसके बाद हमारे पेज में क्या होगा कि ऐड हो जाएगा। यहाँ पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आ गया, ठीक है। आने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या है कि सेटिंग के आइकॉन पे क्लिक कर देना है। सेटिंग के आइकॉन पे क्लिक करने के बाद लार्ज पे क्लिक कर देना है। बाकी आप अपने फोटो का साइज यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, small, medium, large, X large, original size. यहाँ पे जो है मैं लार्ज पे क्लिक करके पोस्ट को पब्लिश करता हूँ, ठीक है। तो आप भी लार्ज पे क्लिक करके पोस्ट को पब्लिश कर सकते हो। यहाँ पे लार्ज पे हमने क्लिक कर दिया। अब यहाँ अपडेट पे क्लिक करेंगे नीचे तो क्लिक हो गया। अब यहाँ पे करना क्या है कि एक काम करना है, ठीक है। फोटो आ जाएगा।
तो यहाँ पे अब आपको करना क्या है कि यहाँ पे इसका टाइटल कॉपी करना है, ठीक है। कॉपी करने के बाद इस फोटो पे एक बार और क्लिक करना है, सेटिंग के आइकॉन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे टाइटल टेक्स्ट के अंदर में टाइटल को पेस्ट कर देना है ताकि गूगल पे कोई भी सर्च करे तो आपका फोटो भी आ जाए, ठीक है, सर्च इंजन में। तो इसके अंदर में हमने पेस्ट कर दिया। बाकी उसके बाद अब करना क्या है कि पोस्ट को यहाँ पे पब्लिश करना है। तो ये जो है हमारा पोस्ट है, ठीक है, पूरा यहाँ पे इसको हमने सेलेक्ट कर लिया। अब इसको करेंगे कॉपी, ठीक है। कॉपी करने के बाद जाएंगे Blogger पे। Blogger पे आने के बाद यहाँ पे हम करेंगे क्या कि नीचे की ओर आएंगे, एंटर दबा के दो बार, उसके बाद यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक। तो ये जो है पेस्ट हो चुका है पूरा। अब उसके बाद यहाँ पे करना क्या है कि लेबल देना है, ठीक है, लेबल देना है। यहाँ पे नेचर है इसका लेबल। बाकी उसके बाद मैं और भी जानकारी इसके अंदर में देने वाला हूँ, तो इसको भी कॉपी करेंगे और उसके बाद Blogger पे यहाँ पे जो है लेबल देना पड़ता है। जैसे कि जो भी है आपका ये पोस्ट जिस चीज़ से रिलेटेड है तो यहाँ पे लेबल देना पड़ता है। तो यहाँ पे हम करेंगे क्या कि इसका जो लेबल है नेचर है, ठीक है, यहाँ पे क्लिक हमने कर दिया और उसके बाद यहाँ पे ये जो है ऐड हो गया, ठीक है। ऐड होने के बाद यहाँ पे करेंगे क्या कि क्लिक करके पब्लिश करेंगे। इसके अंदर में होता क्या है कि आप जो है इस तरीके से पोस्ट को पब्लिश कर सकते हो। बाकी बहुत सारा जानकारी होता है जिसके बारे में और भी इस वीडियो के अंदर में बताएंगे। तो यहाँ पे पोस्ट लिखने का ये काम जो है हो चुका है। अब यहाँ पे डायरेक्ट करना क्या है कि पब्लिश पे क्लिक कर देना है और यहाँ कन्फर्म पे क्लिक कर देना है। तो ये होगा क्या कि पब्लिश हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक पोस्ट पब्लिश हो चुका है। बाकी चलिए इसके अंदर में और भी पोस्ट मैं लिख देता हूँ, ठीक है। तो इस वीडियो को थोड़ा देर स्किप करना पड़ेगा। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि हमने पोस्ट लिख दिया है, यहाँ पे 8 पोस्ट पूरा हो चुका है। तो इसी तरीके से आप जो है पोस्ट इसके अंदर में लिख सकते हो, ठीक है। जितना पोस्ट लिखोगे उतना अच्छा रहेगा। बाकी चलिए इसको अब ओपन करके देख लेते हैं कि ये जो वेबसाइट है दिख कैसे रहा है। तो यहाँ पे हम करेंगे व्यू ब्लॉग पे क्लिक। क्लिक होने के बाद देख सकते हो कि इस प्रकार का दिख रहा है, ठीक है। इसके अंदर में पोस्ट डालने के बाद तो ये जो है थीम अभी सिंपल है, इसके अंदर में दूसरा थीम लगाएंगे जिससे कि अच्छा बन जाएगा वेबसाइट। जिस तरीके से आपको मैं बताया हूं कि बना के दिखाऊंगा उसी प्रकार से सेम बना के दिखाने वाले हैं वेबसाइट। तो इस वीडियो को एंड तक देखना। तो यहाँ पे हम करेंगे क्या कि थीम को अपलोड करेंगे, ठीक है। तो थीम अपलोड करने के लिए सबसे पहले आपको थीम डाउनलोड करना होगा। तो थीम डाउनलोड कहाँ से करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। थीम डाउनलोड करने के लिए आपको इस पेज पे आना होगा। यहाँ पे देख सकते हो कि लिखा हुआ है Recipee Blogger template free download fast AdSense approval, ठीक है। तो इस पे एडसेंस का भी अप्रूवल आपको मिल जाएगा। नीचे में देख सकते हो कि लिखा हुआ है कुछ हिंदी में, तो आप यहाँ पे आके पढ़ सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है कि कैसे Blogger पे अपलोड किया जाएगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हो।
बाकी यहाँ पे डाउनलोड का बटन मिल जाता है नीचे, तो इस डाउनलोड के बटन पे आपको क्लिक करना है थीम डाउनलोड करने के लिए। तो चलिए मैं इस डाउनलोड के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। डाउनलोड के बटन पे क्लिक करने के बाद इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा आपके सामने में। तो यहाँ पे इस प्रकार से दिखेगा, ठीक है, देख सकते हो। तो इस पेज का लिंक जो है नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक कर डायरेक्ट आप इस पेज पे पहुंच जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे आने के बाद आपको करना क्या है कि अगर लाइव प्रीव्यू पे क्लिक करके देखना है तो आप देख सकते हो, या नहीं तो यहाँ पे डाउनलोड का बटन है सिंपल सा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये जो है डाउनलोड हो रहा है अभी। डाउनलोड होने के बाद अब आपको करना क्या है कि इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ ओपन पर क्लिक कर देना है। ओपन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक्सट्रैक्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ एक्सट्रैक्ट ऑल है, इस पे क्लिक कर देना है। तो ये होगा क्या कि एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। इसमें से आपको एक XML file मिलेगा, उसी को अपलोड करना पड़ता है Blogger पे। तो किस प्रकार से XML file रहेगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले ब्राउजर पे क्लिक करके आपको वो चीज़ सेलेक्ट करना है कि कहाँ पे आप जो एक्सट्रैक्ट करके रखना चाहते हो। तो यहाँ डाउनलोड के फोल्डर में रखना चाहता हूँ मैं, तो डाउनलोड पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ सेलेक्ट फोल्डर पे क्लिक करेंगे तो ये सेलेक्ट हो गया। अब यहाँ एक्सट्रैक्ट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो चलिए क्लिक कर देते हैं। क्लिक होने के बाद यहाँ पे इस प्रकार से अगर आपके पास पेज आएगा ओपन होके, तो इस तरीके से जब ही आता है जब हम दो बार जो है अपने डिवाइस के अंदर में इस थीम को डाउनलोड करते हैं तब, या नहीं तो एक ही बार अगर थीम डाउनलोड करोगे तो यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं आएगा। अगर आप दोबारा डाउनलोड करते हो तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि रिप्लेस पे क्लिक कर देना है। तो थीम जो है एक्सट्रैक्ट हो चुका है। अब चलिए Blogger पे किस प्रकार से अपलोड करना है। तो जैसे कि आप देख रहे हो कि Blogger पे आ चुका हूं। अब यहाँ पे करना क्या होगा कि थीम को अपलोड करना पड़ेगा, और यहाँ पे थीम को अपलोड करने के लिए नीचे जो है यहाँ पे थीम पे क्लिक कर देना है। थीम पर क्लिक करने के बाद यहाँ जो है आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा। तो यहाँ एरो पे क्लिक कर देना है। एरो पे क्लिक करने के बाद यहाँ री स्टोर पे क्लिक कर देना है। री स्टोर पे क्लिक करने के बाद यहाँ अपलोड पे क्लिक कर देना है। क्लिक होने के बाद इस प्रकार से पेज आपके सामने में ओपन हो जाएगा। तो जिस फोल्डर में आप जो है रखे हैं, ठीक है, XML file, तो यहाँ पे हमने जो है डाउनलोड के फोल्डर में रखा है। तो यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक है तो यहाँ पे ये मिल जाता है, ठीक है, देख सकते हो रेसिपी, ठीक है, रेसिपी लिखा हुआ है। तो ये जो है XML file है, ठीक है, इसे XML document भी बोला जाता है। तो इस पे हमने टिक कर दिया। टिक करने के बाद यहाँ ओपन पर क्लिक करेंगे। ओपन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि रीस्टोरिंग थीम हो रहा है, यानी अपलोड हो रहा है इस पे। तो अपलोड जो है ये थीम हो चुका है। अब करेंगे क्या कि यहाँ व्यू ब्लॉग पे क्लिक करके देख लेते हैं कि अपलोड होने के बाद कैसा दिखता है। तो यहाँ पे अभी चेंजिंग हो जाएगा। थीम अपलोड होने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि इस प्रकार से पेज ओपन हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ चेंजिंग करना होगा तो वो मैं आपको बता देता हूँ। इसके अंदर में जो बेफालतू का चीज होता है तो उसको हटाना भी पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन जो है नहीं आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे नीचे कॉन्टेक्ट फॉर्म का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे करेंगे क्या कि कॉन्टेक्ट फॉर्म को ऐड करेंगे। बाकी ऊपर कैटेगरी का ऑप्शन है उसको भी हटा देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे सिर्फ एक जो है टैग का ऑप्शन है, यही रहेगा। तो यहाँ पे और भी इसके अंदर में काम होता है, जैसे कि यहाँ पे पॉपुलर पोस्ट का ऑप्शन है, तो इसके अंदर में पॉपुलर पोस्ट में नहीं दिख रहा है, तो क्यों नहीं दिख रहा है इसको अभी चालू करेंगे, ठीक है। बाकी ऊपर मिल जाता है, ठीक है, और भी ऑप्शन सब। तो इसके अंदर में क्या क्या चीज़ रखना है, क्या चीज़ नहीं रखना है, वो सारा चीज़ मैं अभी आपको बता दूंगा। और यहाँ से जो भी कुछ हटाना है तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, इसके लिए हमें करना क्या होगा कि लेआउट पे जाना होगा। यहाँ पे Blogger पे हम आ चुके हैं और यहाँ लेआउट का ऑप्शन है, इस पे हम क्लिक करेंगे। लेआउट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो है लेआउट ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद यहाँ पे आना है नीचे की ओर। अब आने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि बहुत ही कुछ जो है बेफालतू का है यहाँ पे। तो यहाँ पे हमें करना क्या है कि ये जो टैग का ऑप्शन है साइड बार है, ठीक है। यहाँ पे एक चीज मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। ये जो ऊपर होता है वो हेडर होता है, उसके बाद जो है इसके अंदर में साइड बार होता है, ठीक है। ये जो है साइड बार है, ऊपर हेडर होता है, इधर जो है साइड बार होता है। तो यहाँ पे जो है मेन पोस्ट का ऑप्शन है, ठीक है। उसके बाद नीचे जो है फूटर होता है, ठीक है, नीचे फूटर है, ये सब जो है फूटर है। तो हमें सबसे पहले साइड बार के अंदर में चेंजिंग करना होगा। तो साइड बार में हमें जो है क्या क्या चीज़ हटाना होगा, क्या क्या चीज़ चेंज करना होगा, तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे सबसे पहले तो पॉपुलर पोस्ट को रखना है, Facebook को रखना है और यहाँ पे टैग को रखना है, कैटेगरी को हटा देना है। और उसके बाद ऊपर की ओर आना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सोशल पुलिंग का ऑप्शन है, इसको रखना है। बाकी ऊपर में जो है आपको ये जितना भी दिख रहा है, ठीक है, इन सबको हटाना है, ठीक है, इन सबको हटाना है। तो चलिए एक एक करके मैं करता क्या हूँ कि सबको हटा देता हूँ। तो यहाँ पे हटाने के लिए आपको करना क्या होगा कि पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक कर देना है और पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अगला पेज ओपन होगा। तो यहाँ रिमूव का ऑप्शन है, तो इस पे क्लिक करके आपको करना क्या है कि ओके कर देना है, तो ये जो है हट जाएगा, ठीक है। बाकी चलिए इसी तरीके से सबको करते क्या है कि हटा देते हैं जो बेफालतू का है इसमें। तो जैसे कि यहाँ पे से आप देख रहे हो कि सभी को हमने हटा दिया है साइड बार से। यहाँ पे सोशल पुलिंग आपको दिख रहा होगा, पॉपुलर पोस्ट दिख रहा होगा, Facebook दिख रहा होगा, टैग दिख रहा होगा, ठीक है। अब नीचे की ओर हमें आना है और यहाँ पे ये जो दोनों ऑप्शन है, ठीक है। अब यहाँ पे हमें करना क्या है कि कॉन्टेक्ट फॉर्म का ऑप्शन लगाना है। तो यहाँ ऐड ए गैजेट पे क्लिक कर देंगे। ऐड ए गैजेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको करना क्या है कि नीचे की ओर आना है और यहाँ पे आपको कॉन्टेक्ट फॉर्म पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे होगा क्या कि कॉन्टेक्ट फॉर्म आ जाएगा। यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है, ये सेव हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या है कि इसको नीचे की ओर लाना है और उसके बाद यहाँ पे सेव कर देना है। नहीं तो होगा क्या कि ये जो है ऊपर ही रह जाएगा, ठीक है। सेव पे क्लिक नहीं करोगे तो ऊपर या नीचे लाने के बाद आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो है सेव हो चुका है। अब चलिए देख लेते हैं वेबसाइट को कि वेबसाइट जो है किस प्रकार से दिखता है। तो यहाँ पे हम व्यू ब्लॉग पे क्लिक कर देंगे। व्यू ब्लॉग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि इस प्रकार से दिख रहा है वेबसाइट, यहाँ पे देख सकते हो। बाद में चल के यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि किसी भी चीज को हटा सकते हो, यहाँ पे लगा सकते हो। जैसे कि व्हाट्सएप का नहीं लगा हुआ है तो व्हाट्सएप को लगा सकते हो। यहाँ पे अगर आप चाहो तो किसी को हटा भी सकते हो, ठीक है। तो कैसे हटेगा वो सारा जानकारी आपको मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हो कि इस प्रकार से वेबसाइट बन चुका है। अब यहाँ पे करेंगे क्या कि यहाँ पे और भी काम है वो काम करेंगे, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो नीचे तक। उसके बाद यहाँ पे आ जाता है कि यहाँ पे पॉपुलर पोस्ट नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो पॉपुलर पोस्ट दिखेगा कैसे, तो इसके लिए जो है करना क्या होगा कि किसी भी पोस्ट को ओपन करना पड़ेगा खुद से, या नहीं तो आपके वेबसाइट पे अगर कोई आएगा, ठीक है, आपका वेबसाइट बन जाएगा तो आपके पोस्ट को देखेगा लोग, तो वो पोस्ट सब होगा क्या कि पॉपुलर में आएगा, ठीक है। लेकिन चलिए यहाँ पे करते क्या है कि अपने से खुद से क्लिक करके देख लेते हैं। यहाँ पे आ जाएगा पॉपुलर में, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे कि मैंने इसको ओपन कर दिया, अब करते हैं बैक और दूसरा पोस्ट को आप करेंगे ओपन। तो एक पोस्ट को हमने ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे करेंगे क्या कि दूसरा पोस्ट ओपन करेंगे। तो यहाँ पे अब ये पोस्ट को ओपन करेंगे, ठीक। तो जैसे कि हमने ओपन किया है तो यहाँ पे देख सकते हो कि पॉपुलर में एक पोस्ट आ चुका है। तो इसी तरीके से करते क्या है कि हमें जो है 5 पोस्ट को ओपन करना पड़ेगा, क्योंकि हमें जो है पॉपुलर में 5 पोस्ट दिखाना है। तो इसको बैक करके जल्दी हम करते क्या है कि 5 पोस्ट को ओपन कर लेते हैं। उसके बाद फिर से मैं आपको वेबसाइट दिखाऊंगा कि किस प्रकार से वेबसाइट दिख रहा है। तो हमने यहाँ पे 5 पोस्ट को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद यहाँ पर है क्या कि फिर भी नहीं दिख रहा है। तो क्यों नहीं दिख रहा है, इसका भी एक कारण है। इसको हमें अप्लाई करना पड़ेगा। तो कहाँ से करना है इसकी सेटिंग ताकि दिखेगा, तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए हमें Blogger पे जाना होगा और यहाँ पे लेआउट ओपन है, तो लेआउट के अंदर में ही हमें काम करना होगा, तब जाके पॉपुलर पोस्ट में दिखेगा। तो यहाँ पे पॉपुलर पोस्ट का ऑप्शन है साइड बार में, तो इस पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑल टाइम पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। ऑल टाइम पे क्लिक करने के बाद नीचे की ओर आएंगे और यहाँ पे 3 जो लिखा हुआ है तो यहाँ पे हम 5 पर टिक करके सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। तो होगा क्या कि 5 पोस्ट दिखेगा। तो यहाँ पे जो है सेव हो चुका है। अब चलिए यहाँ व्यू ब्लॉग पे क्लिक करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि अब जो है पॉपुलर पोस्ट दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि यहाँ वेबसाइट ओपन हो चुका है, तो यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे जो है आपको पॉपुलर पोस्ट भी दिखेगा 5, और उसके बाद सोशल आइकॉन सब कुछ दिखेगा और यहाँ पे टैग भी दिखेगा। उसके बाद नीचे तक आप आओगे तो यहाँ पे भी आपको दिख जाएगा, ठीक है, recent post, recent in recipe, उसके बाद यहाँ पे टैग, उसके बाद यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म। कॉन्टैक्ट फॉर्म वो चीज़ होता है जो कि अगर कोई वेबसाइट पे आता है तो आपसे यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म के जरिए आपसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो। अब मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि इस पे जो है गूगल एडसेंस का अप्रूवल लेके पैसे कैसे कमाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है प्राइवेसी पॉलिसी का बटन ऐड करना पड़ेगा, कॉन्टैक्ट अस का बटन ऐड करना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पे करना क्या होगा कि यहाँ पे मेनू का कस्टमाइज करना होगा। लोगो जो है आपको अपने हिसाब से बनाना है, अपने वेबसाइट के हिसाब से, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो होम अबाउट का ऑप्शन है, इसके अंदर में भी सेट करना पड़ता है, पेज क्रिएट करना पड़ता है। और यहाँ पे सोशल आइकॉन के अंदर में आपको अपने Facebook, पिंटरेस्ट, ट्विटर इन सभी का लिंक कैसे ऐड करना है, ठीक है। यहाँ पे भी ऑप्शन दिख जाता है नीचे, ठीक है, देख सकते हो यहाँ पे भी ऐड कैसे करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जो है गूगल एडसेंस का अप्रूवल लेना पड़ेगा। तो उसके बाद यहाँ पे आप ऐड लगा सकते हो, नीचे एक ऐड लगा सकते हो, यहाँ पे एक ऐड जो है आप ऊपर में लगा सकते हो और उसके बाद दो ऐड जो है आप साइड बार में लगा सकते हो, ठीक है, कहीं पे भी। बाकी अगर आप अफिलिएट मार्केटिंग करना चाहते हो तो आप इस पे अफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हो बिना एडसेंस अप्रूवल लिए ही। लेकिन सबसे अच्छा मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस पे गूगल एडसेंस का ही अप्रूवल लेना है, क्योंकि सबसे अच्छा जो सीधा तरीका होता है पैसे कमाने का वो गूगल एडसेंस है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत ही सारा अभी जो है आपको जानकारी हासिल करना है, तो इसके लिए जो है हमने एक फुल कोर्स बनाया है, ठीक है। उस फुल कोर्स के अंदर में आपको अर्निंग प्रूफ भी दिखेगा कि वेबसाइट से जो है अर्निंग कितना कितना होता है, वो सारा जानकारी मिलेगा। वेबसाइट को गूगल एडसेंस के साथ कैसे कनेक्ट करना है वो सारा जानकारी मिलेगा। प्राइवेसी पॉलिसी, कॉन्टैक्ट अस का बटन कैसे लगाना है वो सारा जानकारी आपको मिल जाएगा। बाकी दोस्तों यहाँ पे होता क्या है कि मेनू का जो है कस्टमाइज यहाँ पे करना पड़ता है, इसके अंदर में लिंक कैसे सेट करना है सारा जानकारी आपको मिलेगा, ठीक है। बाकी इसको अगर आप चाहो तो बंद भी कर सकते हो, लेआउट पे जाके मेनू को यहाँ पे सिंपल सा है ऑप्शन, क्योंकि इसके अंदर में थोड़ा टाइम लगता है, फुल कोर्स देखना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करेंगे, यहाँ देख सकते हो कि मेन मेनू का ऑप्शन है, यहाँ पे टिक कर देंगे तो होगा क्या कि ये जो है बंद हो जाएगा। बाद में चल के कभी भी आप जो है यहाँ पे लिंक सेट कर सकते हो। इसके अंदर में आपको दिख जाएगा, देख सकते हो इतना सारा मेनू है, जिसको डिलीट करना होगा डिलीट कर लेना, जिसको सेट करना होगा सेट कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे रेसिपी ये जो ब्लॉगर है, ठीक है, तैयार हो चुका है। और भी मैं आपको बता देता हूँ कि आपको जो है यहाँ पे दिख जाएगा, मेनू को हमने अभी हटाया है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि मेनू हट चुका है, ठीक है। मेनू को जब भी ओपन करना, जब उसके अंदर में जो है लिंक सेट कर लेना तब, नहीं तो होगा क्या कि यहाँ पे जो थीम का मेनू होता है पहले से बना हुआ तो वही रहता है, तो उसके अंदर में दूसरे प्रकार का लिंक ऐड रहता है, तो उस पर अगर कोई क्लिक करेगा आपके वेबसाइट पे आके तो वो दूसरे वेबसाइट पे पहुंच जाएगा। तो यहाँ पे सबसे अच्छा है कि उसको बंद कर लेना है, बाद में चल के आप जो है चालू कर लेना, क्योंकि उसके लिए जो है आपको फुल कोर्स देखना पड़ेगा, ठीक है। कैसे ऐड लगाना है, कैसे गूगल एडसेंस के साथ कनेक्ट करना है, आपको जो है अर्निंग प्रूफ देखना है तो फुल कोर्स को देखना होगा, कैसे प्राइवेसी पॉलिसी का बटन ऐड करना है। बस यहाँ पे करना क्या है कि एक तो स्टेप हो गया कि यहाँ तक हमने वेबसाइट बना के आपको दिखा दिया और आपने सीख लिया। अब दूसरा स्टेप में आपको करना क्या है कि फुल कोर्स देखना है। फुल कोर्स देखने के बाद आपको जो है कंप्लीट जानकारी मिल जाएगा। उसके बाद आपको जो है पैसे कमाना है, ठीक है, कुछ और नहीं करना है। तो देख सकते हो कि वेबसाइट तैयार हो चुका है और फुल कोर्स का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इस थीम का भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके दोनों लिंक पे क्लिक करके चेक कर सकते हो। बाकी चलिए यही जानकारी आपको देना था। अगर ये जानकारी सही लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना लाइक, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने से ये फायदा होगा कि आगे मैं इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में।